मेश आज का दिन कुछ परिशानियों भरा हो सकता है, किसी बात की चिंता करने की बजाए उसका हल निकालने का प्रयास करें, सब कुछ जानते बूझते हुए चूपना रहे नहीं तो इससे आपका और आपके प्रियाजनों का नूत्सान हो सकता है, आज निजी जीवन से संबंधित कोई मत्वपूर्ण निरने लेने से फले किसी से सला अवश्य करें, आज अपने मूर स्विंग को नियंतरण में रखें, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में आज कोई लापरवाही ना करें, यदि किसी बात से चिंतित हैं तो उसे किसी से व्य करें, लब प्रियाजनों से अपनी बात व्यक्त करने से ना कत्राएं, यदि परिवार में किसी की बात से आप खुश नहीं हैं तो उनसे बात अवश्य करें नहीं तो रिष्टों में कड़वाहट बढ़ती जाएगी हेल्थ, अच्छे स्वास्थे के लिए अपने भावों और विचारों को खुल कर व्यक्त करें, उन्हें जितना दबाएंगे उतन ही वे रोग का कारण बनेंगे, यदि कोई रोग परिशान कर रहा है, तो डॉप्टर के साथ साथ किसी का उनसलर से भी मिलें व्रिशाज के दिन परिस्थिती आपके अनुकूल नहीं होगी, बदलती परिस्थिती के साथ अपने आपको ढ़ाले, आपके आसपास यदि कुछ ऐसा हो रहा है, जिसे आप अंदेखा कर रहे हैं, तो अपनी आँखे खोले नहीं, तो बहुत देर हो जाएगी, और आप का अनुक्सान हो सकता है, अपने वातावरण के प्रती सचेत्र है, किसी करीबी दोस्ते आरिश्थेदार पर इतना भरोसा ना करें कि आपको बाद में निराश होना पड़े, अपने परिवार से अपनी कोई बात ना छुपाए नहीं, तो उन्हें किसी और से पता चलेगा, त कोई तनावपूर्ण स्थिती बनी हुई थी, तो उसका जल्धी हल मिलेगा, रुके हुए काम बनेंगे, लब किसी भी बात से अधिक परेशान ना हो, उसे एक नए दृष्टिकोर्ण से देखेंगे, तो उससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, यदि किसी ने दिल दुखा है, तो उसे आज माफ करें एल्थ, स्वास्थे सामान में रहेगा, किसी पुराने रोग से निजात मिलने के योग है, अपने प्रयास में कोई कमी ना होने दे, मचलियों को खाना खिलाए, मिथुन परिस्थिती चाहे जितनी भी प्रतिकूल हो, आपकी मेहनत और विश्वास से आप उसमें भी नहित वर्दान ढूंड़ सकते हैं, वर्तमान में जीने का प्रयास करें, ऐसा ना हो कि आप आज के सुन्दर पलों को गवा दें, और जीना ही भूल जाएं, अपने जी जाने ना दे, प्रोफेशन, अपनी मिहनत के अनुसार, अपने वेतन को बढ़ाने के लिए बात अवाश्य करें, अपनी योग्यता पर भरोसा रखें, लब, अविवाहितों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, कोई अच्छा रिष्टा आ सकता है, हेल्थ, स्वास्थ के आज सामान में रहेगा, किसी सेहत संबंधी लक्षन को अंदेखा ना करें, उसकी जल्ग से जल्ग जाच करवा कर निश्चिन्त हो जाए, करकाज किसी बात को लेकर मन में दुविधा रहेगी जिससे निरणय लेने में परिशानी हो सकती है, किन्तु जिस परिस्थिती को आप टालने का प्रयास कर रहे हैं, उसका सामना जितनी जल्दी करेंगे उतना आपके लिए लाभदायक रहेगा, और तनाम भी दूर होगा, नकार आत्मक सोच से बचे, किसी एक सपर या काउनसलर से मिले, पुरानी बातों को सोच कर अपने वर्तमान को खराबना करे, प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में किसी निरणय को लेकर दुविधा में हैं, तो किसी से सलाह अवाश्य ले, बहुत ज्यादा देर ना करे, निरण परिशान हैं, तो उससे संबंधित हल निकाले मेल्थ, सेहत का ठ्यान रखे, चिंताओं के कारण अपनी सेहत पर असर ना होने दे, मेडिटेशन, योग और प्राणायाम आपके लिए बहुत लाबकारी रहेगा, सिंगा आज का तिन मिश्रित फलदाई रहेगा, फिर भी आपके सकारात्मक द्रिश्टी कोर्ण के कारण आप हर परिस्थिती को अनुकूल करने में सफल होंगे, आज मवपूर्ण निरणय लेने के लिए अच्छा किन है, कोई मत्वपूर्ण डील आपके हत में हो सकती है, काम में कोई लापरवाही ना करे नहीं, तो आर्थिक रूप से हानी होने की भी संभावना है, अपने जीवन में संतुलन बनाने का प्रयास करें, सच बोलने से ना कत्राएं, प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में बास से स्योग मिलेगा, आपकी कार्यक उशलता के लिए आपकी सराना होगी, अपने सोच विचार सकारात्मत बनाएं रखें, लब, प्रियाजनों के साथ अच्छा समय बिताने को मिलेगा, रिष्टेदारों की बातों में आकर अपने परिवार में कोई कड़वाहट ना आने दें, स्वास्थे अच्छा रहेगा, और आपका साथ देगा अच्छी सेहत के लिए की गई मेहनत फल देगी कन्या आज अपना काम और अपनी जिम मेदारियों को ना अटाले नहीं, तो परिस्थिती को विगरने में ज्यादा समय नहीं लगेगा अपना काम पूरे फोकस से करते रहे, आज कोई लापरवाही ना करे, अपने मूर स्विंग पर नियंतरन रखे कुछ समय से चला आ रहे काम आज संपन्ध हो सकता है, थोड़े और ठैरे की आवश्यक्ता है, रिष्टेदारों से मिलने का मौका मिलेगा प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज काम में मन नहीं लगेगा किन्तु आज लापरवाही ना करे कुछ समय से चला आ रहे काम आज संपन्ध हो सकता है, लब अविवाहितों को अच्छे रिष्टे के लिए थोड़ा और इंतजार करना पड़ सकता है, सामाजिक मेल जोल बनाए रखे, उसे रास्ते खुलेंगे हेल्थ, स्वास्थे सामान में रहेगा, यगी किसी रोग से जोच रहे हैं तो थोड़े और प्रयास करने की आवश्यक्ता है, जलभी रोग से निजात मिलेगा, तुला आज का तिन प्रोफेशनल और से अच्छा रहेगा किन्तु निजी जीवन में कुछ उथल पुथल हो सकती है, कारे समबंधित कोई अच्छा समाचार मिलने के आसा है, जिससे आपके बिगडे हुए काम बनेंगे, जो काम कुछ समय से करना चाहा रहे थे, वह करने में सफलता मिलेगी, अपनी मियनत में कोई कमी ना होने दे, परिवार में यदि कोई विवाद उत्पन हो रहा है, तो अपना मत अवश्य रख ले, जो सच है, उसका साथ दे प्रोफेशन, नए प्रोजेक्ट मिलने के आसार है, जिससे धन लाग होगा, अपनी मियनत में कोई कमी ना होने दे, लग, विदेश यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है, अविवाहितों के लिए आज का तिन फलदायक रहेगा, कोई अच्छा रिष्टा मिलने के आसार है, अपने प्रयास करते रहे नेल्थ, स्वास्थिय को अच्छा बनाने के लिए उच्छित प्रयास करने की आवश्यक्ता है, सह्यम और ठैरे से सफलता मिलेगी, व्रिष्टिक जीवन में अपने वर्दान को देखने का प्रयास करे, यदि कोई परेशानी बनी हुई है, तो अपना दृष्टी को अवसर में बदल जाएगी, परिस्थिती इतनी बुरी नहीं जितना आपके भय के कारण आपको प्रतीत हो रही है, अपने विचारों और स सकारात्मत बनाएं रखे, पारिवारिक मेल जोल के लिए अच्छा गिन है, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में व्यार्थ की चिंताएं ना करे, काम अपनी गती से चल रहा है और समय से समाप्त हो जाएगा, काम को इतना गंभीरता से ना ले की वह बोच बन जाए, लब प्र प्रिहत के लिए निरंतर प्रयास करते रहेंगे तो जल भी फल मिलेगा, धनुआ आज थोड़ा समय अपने लिए अवाशे निकालें और अपने आने वाले जीवन की राह और लक्षे का निर्धारन करें, दर्विये क्रिपा से आपको बहुत कुछ मिला है, अपने कोशल से दूसरों का मार्गदर्शन करें, दूसरों के जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने की आप शमता रखते हैं, अपने इस उत्तरदा इत्व को निभाएं, जब तक इस से दूर भागते रहेंगे तब तक जीवन में असंतोश की भावना बनी रहेगी, प्रोफेशन, आज का काम से संतुष्ट नहीं है, तो वह काम करिए जिसमें आपको खुशी मिलती हो, उससे आर्थित सम्रिधी भी मिलेगी, लग, बच्चों के साथ अच्छा समय बिताएंगे, विवहा के लिए थोड़े और प्रयास करने की आवश्यक्ता है हेल्थ, अच्छे स्वास्थे के ल वर्तमान में रहे, आपको बहुत से नए अवसर मिल रहे हैं जिनसे आपके जीवन में उन्नती होगी और अथ्यात्मिक रूप से आकी वृध्धी होगी, किसी की बात से यदि आप अब भी नाराज हैं तो उस व्यक्ति को माफ करने का प्रयास करें, किसी भी कारियर्या रि परिवार अजनों के साथ आज समय बिताएंगे, पुरानी बातों को याद कर आज दुहक मनाने में अपना समय बरबादना करें इल्थ, स्वास्थे का थ्यान रखें, तनार से बचें, चिन्ता किसी भी चीज का हल नहीं है, कोई पुराना रोग आज परेशान कर सकता है, इ स्थितली अनुकूल रहेगी, पुराने किये हुए निलेश से धनलाध के योग हैं, कि हुई मियनत फल लाएगी और उन्नती का मारण प्रशस तकरेगी, अपने जीवन को दूसरों के लिए आदर्श बनाए, किन्तु इस प्रक्रिया में अपने मत्व को कम ना होने दे, प्रियाजनों के साथ सुन्दर समय बिताने को मिलेगा, किसी रिष्टेदार या प्रियाजन पर अपने आपको इतना नियोचावर ना करे कि वे आपका मत्व ही भूल जाएं गेल्थ, स्वास्थे सामान में रहेगा, तनाव के कारण डिप्रिशन जैसी स्थिती सलर से मिले, मेन आज का दिन कुछ कश्ट गायक हो सकता है, हर परिस्थिती को लेंदेन के नजरिये से ना देखे, आज धन धानी हो सकती है, इसके प्रती सचेत्र हे, आज किसी प्रकार से दान अवाश्य करे, गाय को पालक खिलाने से लाभ होगा, आज आपके जीवन में कम अच्छी बाते निहित हैं, उन्हें देखे, प्रियाजनों के साथ छोटी छोटी बातों पर तनाव हो सकता है, प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज किसी बात से समझ पौता ना करे, वही करे जो आपको उचित लगता हो, धन लाब के होग है, लब, अपने जीवन साथी से खुल कर बात करें, उन्हें समझने का प्रयास करें, तभी परिशानियों का हल होगा, अविवाहित व्यक्ति, आज कोई मत्वपूर्ण निरने ना लेंगेल्थ, डॉप्टर से निरंतर चेक आप कराते रहें, किसी की बात को दिल पर ना लें कि इस से आपके स्वास्थ्य क इहानियों!